बिल्कुल, ये चैट साफ तौर पर बता रही है कि कैसे शाहरुख खान बार बार गिड़गिड़ा रहे हैं, बार बार ये बता रहे हैं कि उनके बेटे को जेल में ना डाला जाए, अगर जेल में डाल दिया जाए तो उनका बेटा पूरी तरीके से टूट जाएगा। बार बार शाहरुख खान ये भी कह रहे हैं कि आप जैसा चाहेंगे मैं वैसा करूंगा, आप जब मिलने बुलाएंगे मैं वहां पर आपसे मिलने भी आ जाऊंगा और जो बातें मैं आपसे कह रहा हूं उसके एक एक शब्द को मीन करता हूं। ये शाहरुख खान इस चैट में बार बार दोहरा रहे हैं। ये भी बार बार कह रहे हैं कि कानून के तहत मेरा जितना भी सहयोग होगा मैं पूरा सहयोग करूंगा, लेकिन मेरे बेटे के साथ ऐसा व्यवहार ना किया जाए जैसे एक हार्डकोर अपराधी के साथ किया जाता है, एक हार्डकोर आरोपी के साथ किया जाता है, ऐसा व्यवहार मेरे बेटे के साथ ना किया जाए। तो पूरी तरीके से शाहरुख और उनके परिवार पर किस तरीके का दबाव था, कैसे बेटे को जेल में डालकर ब्लैकमेलिंग की जा रही थी शाहरुख खान और उनके पूरे परिवार के साथ, वो आप इस चैट के कुछ अंश को देखकर भी अंदाजा लगा सकते हैं। आ, मेरे साथ मेरे सहयोगी लगातार बने हुए हैं जो एक एक जानकारी हमें दे रहे हैं। आ, राजेश कुमार भी हमारे साथ जुड़ गए। राजेश, इस चैट को देखकर कम से कम यह समझ में आ रहा है कि पूरी तरीके से प्रेशर बना दिया था sameer wankhede ने, ये डर दिखा दिया था कि आपके बेटे को जेल में डाल दिया जाएगा, फ्यूचर उसका बर्बाद कर दिया जाएगा, और यही वजह है कि शाहरुख खान गिड़गिड़ा रहे हैं एक तरीके से इस चैट में।
बिल्कुल, देखिए शाहरुख खान की तरफ से जो बातें कही गई कही गई हैं चैट में वो यही दर्शा रही हैं कि शाहरुख खान लगातार मिन्नत कर रहे हैं, लगातार वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि उनके बेटे को छोड़ा जाए। एक चैट का मैं जिक्र करूं जिसमें शाहरुख खान ये कहते हैं कि आपने ये वादा किया था कि आप मेरे बच्चे को रिफॉर्म करेंगे, ना कि वहां पर डालेंगे। उसमें इस चैट के इस लाइन पे गौर करने वाली बात है। इसमें ये कहते हैं कि these holidays will come and he will break, his spirit will be destroyed, you promise you will reform my child, not put him in a place where he may come out completely battered and broken. You promise you will reform my child and not put him in a place where he would come battered and broken. यानी कि कुछ बातें जो हैं वो प्रॉमिस की यहाँ पे की जा रही है कि आपने इस तरीके की बातें कही थी कि आप इस तरीके के हार्श स्टेप जो है वो नहीं लेने वाले हैं। यानी कि इन मैसेजेस से पहले भी बहुत कुछ बातें हुई हैं, या sameer wankhede और शाहरुख खान के बीच में हुई हैं, या फिर आ, sameer wankhede के जो लोग थे उनके और पूजा डडलानी के बीच में वो बातें भी साफ होंगी, लेकिन इसमें इस बात का जिक्र किया गया है। बाकी के चैट्स देख के भी यही समझ में आ रहा है कि शाहरुख खान एक लाचार बाप की तरह लगातार रिक्वेस्ट, लगातार प्रार्थना, लगातार मिन्नत कर रहे थे कि उनके बेटे को वहां ना भेजा जाए, उनका बेटा वो डिजर्व नहीं करता है जहां पर उसे भेजा जा रहा है। साथ ही ये भी बात कही गई कि उस वक्त जो नवाब मलिक जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते कर रहे थे उसका भी जिक्र कहीं ना कहीं चैट में है कि कुछ लोग वेस्टेड वेस्टेड इंटरेस्ट में आपके खिलाफ बोल रहे हैं, मैं उनके पास भी जाके आपके लिए बोलने के लिए तैयार हूं कि वो ऐसी बातें ना करें, लेकिन आप मेरे बेटे को छोड़ दीजिए, उसे घर भेज दीजिए। तो तमाम कोशिशें जो हैं वो शाहरुख खान एज अ फादर, पिता के तौर पर करते हुए नजर आ रहे थे। वहीं sameer wankhede का के जवाब आप अगर देखेंगे इन चैट्स में प्राची, तो उसमें वो बार-बार कानून का हवाला दे रहे हैं कि टेक्निकलिटीज हैं कानून की, इसके वजह से वो नहीं छोड़ सकते। कोर्ट में ये रिट पिटीशन फाइल हुआ है, थोड़ी देर में इस पर सुनवाई होगी, कोर्ट क्या रुख करता है उस पर नजर रहेगी। लेकिन sameer wankhede लगातार ये बात कह रहे हैं रिट पिटीशन के जरिए कि उन्होंने खुद से कुछ नहीं किया, उनके सीनियर ऑफिसर जो थे वो पूरी तरीके से लूप में थे, जानकारी में थे। कोर्ट कितना उनकी बात को मानता है इन चैट्स को लेकर या फिर सीनियर ऑफिसर्स के साथ जो उन्होंने चैट्स लगाए हैं उसको कितना तवज्जो देता है कोर्ट, वो थोड़ी देर में साफ होगा। प्राची।
बिल्कुल, देखिए वो पूरी तरीके से थोड़ी देर में साफ हो जाएगा, लेकिन फिलहाल इस चैट को देखकर ये कहा जा सकता है कि शाहरुख खान अपने बेटे को लेकर एक पिता के तौर पर लगातार sameer wankhede से बात करना चाहते थे। ये बता रहे थे कि उनके बेटे को अगर आप जेल में डाल देंगे तो वो पूरी तरीके से टूट जाएगा। अब है अगर अब तक के खुलासों की बात करें, अब तक sameer wankhede की भूमिका की बात करें, तो ये तो खुलकर सामने आ गया है कि कैसे ब्लैकमेल किया जा रहा था शाहरुख खान को, कैसे बेटे का डर दिखाकर एक मोटा अमाउंट वसूलने की कोशिश की जा रही थी। अभी और क्या कुछ डेवलपमेंट्स इस पूरे मामले में हुए हैं और sameer wankhede ने कैसे पूरी साजिश को रचा, इसके बारे में क्या जानकारी मिली है?
देखिए प्राची, सबसे पहले हम आपको बता दें इस पूरे मामले के अंदर एनसीबी की जो विजिलेंस टीम थी उन्होंने इंक्वायरी की और इंक्वायरी करके सीबीआई को जो विजिलेंस की रिपोर्ट सौंपी गई थी उसमें साफ तौर पर यह कहा गया था कि विजिलेंस ने पूरी इंक्वायरी की और उसमें पाया कि sameer wankhede ने किस तरीके से अपने दो प्राइवेट जो पर्सन थे उनके जरिए 25 करोड़ रुपए की उगाही करने की कोशिश की थी और बाद में 18 करोड़ रुपए में डील तय हुई थी aryan khan को इस पूरे केस से बचाने के लिए। और 50 लाख टोकन के तौर पर अगर हम बताएं तो इसके अंदर ले भी लिए गए थे और 50 लाख रुपए फिर वापस करने पड़े थे, क्योंकि इस बात का खुलासा हो गया था कि जो दो प्राइवेट पर्सन है वो एनसीबी के ऑफिशियल्स नहीं है। इस पूरे मामले के अंदर सीबीआई ने इस पर पूरा मामला दर्ज किया और जिस तरीके से दिल्ली हाईकोर्ट से जब किसी तरह की राहत नहीं मिली तो sameer wankhede की तरफ से यह बात मीडिया में फैलाई गई कि सीबीआई के सामने पेश होने से दिल्ली हाईकोर्ट से उन्हें राहत मिल गई है। बल्कि दिल्ली हाईकोर्ट ने साफ तौर पर यह कहा, सीबीआई के ऑफिसर्स वहां पर पहुंचे, उन्होंने कहा कि हमने मामला दर्ज किया है, अभी sameer wankhede की गिरफ्तारी नहीं की जाएगी, लेकिन दिल्ली हाईकोर्ट जो है वो उनका एरिया बनता ही नहीं है, बल्कि वो मुंबई हाईकोर्ट में जाकर अपना ये पूरा का पूरा रुख रख सकते हैं। और अब sameer wankhede ने, क्योंकि अब से पहले हाईकोर्ट के अंदर जो पिटीशन दाखिल की थी दिल्ली हाईकोर्ट में, उसने सम, उसमें sameer wankhede ने सभी आरोप जो है अपने सीनियर ऑफिसर्स पर लगा दिए थे। जो ज्ञानेश्वर सिंह हैं जो इस पूरे केस की जांच कर रहे थे, उनके ऊपर तमाम तरीके के आरोप लगाए थे कि उन्होंने ही तमाम तरह की प्रेस रिलीज जारी की, उन्होंने ही ये कहा कि आ, किस तरीके के लोगों को लोग अपना हीरो मान बैठते हैं और शाबाशी दी थी sameer wankhede को। इसी मामले के अंदर अब क्योंकि sameer wankhede मुंबई हाईकोर्ट पहुंचे और मुंबई हाईकोर्ट के अंदर जो पिटीशन दाखिल की है sameer wankhede ने कि सीबीआई अपनी एफआईआर को कैंसिल करे, उसमें कहीं ना कहीं यह दिखाने की कोशिश की है कि जिस तरीके से कहा जा रहा है कि aryan khan के बदले पैसे उगाही की बात कही जा रही थी, तो पिटिशनर के पिटिशनर की जो बातें हुई हैं aryan khan के पिता यानी कि शाहरुख खान से, उसमें किस तरीके से शाहरुख खान तारीफ कर रहे हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।